नमस्कार, मैं सुनील यादव एक बार और एक छोटी सी जानकारी आपके लिए लेकर के आया हूँ जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। Photocopy machine. <clears throat> जब भी हम Photocopy Machine की बात करते हैं, हम सुनते हैं कहीं से कि मशीन ये होती है, मशीन वो होती है। बेसिकली मैं मशीन के बारे में आपको सारी जानकारी दे रहा हूँ। मशीन के टाइप, मशीन के प्रकार वो कितने होते हैं, कितने ब्रांड होते हैं, मशीन क्या होती है, उसमें क्या होना चाहिए। अभी हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मशीन। तो Photocopy Machine के अंदर जो इंडिया में चलता है वो चलता है तीन टाइप। अब वो हो गया एक तो ब्रांड न्यू मशीन जो कि पेटी पैक होती है, ठीक है ना, और एक मशीन हो गई आरसी मशीन। आरसी मशीन का मतलब ये होता है रिकंडीशन मशीन जो फॉरेन से चल करके आई है, उसे कहते हैं आरसी मशीन या रिकंडीशन मशीन। फिर एक हो गया है कि सेकंड आरसी या सेकंड हैंड मशीन, जो इंडिया में मशीन चलती है उसको लोग जो है सेकंड हैंड मशीन कहते हैं। बेसिकली वो सेकंड हैंड मशीन ही होती है। अगर देखा जाए किसी ने आरसी मशीन ली है और उसको वापस से बना करके दे रहा है तो वो सेकंड आरसी बोलते हैं, पर वो होती सेकंड हैंड है, ठीक है। तो ये मशीन के तीन टाइप हो गए, ब्रांड न्यू मशीन हो गई एक तो, दूसरी आरसी मशीन हो गई, ब्रांड न्यू हमेशा डब्बा पैक रहेगी आपको। आरसी मशीन जो होगी वो आपको फॉरेन से चल करके आई होगी, उसकी कंडीशन भी बहुत अच्छी होती है। एक हो गई सेकंड हैंड मशीन जो लोकल में चली हुई होती है, उसको कहते हैं सेकंड हैंड मशीन। अब इसके बाद भी इसकी दो शाखा हैं, इन तीनों के अंदर भी दो टाइप की मशीन होती है, एक होती है ब्लैक एंड व्हाइट मशीन, एक होती है कलर मशीन। अब ब्लैक एंड व्हाइट मशीन जो हो गई है उसमें बहुत सारे मॉडल होते हैं। ऐसे ही आप कलर मशीन है, इसमें भी बहुत सारे मॉडल होते हैं, बहुत सारे ब्रांड होते हैं। अब आपने ये चीज समझ ली कि मशीन के टाइप तीन हो गए, उसकी दो शाखाएँ हो गई, कलर मशीन और ब्लैक एंड व्हाइट मशीन। इसमें जो मशीन की अभी हम बात कर रहे हैं वो सारी हो गई laser machine. Laser technology basically powder वाली होती है, इसलिए उसको जो है लेजर वाली मशीन कहते हैं, ठीक है। एक होता है इंक टैंक वाला या इंकजेट वाला, अभी हम उसकी बात नहीं करेंगे, पर वो भी एक टाइप होता है। बेसिकली वो सब छोटे सेगमेंट के लिए होता है, वो छोटे-छोटे प्रिंटर लोग लगा के बैठ जाते हैं जो कलर और ब्लैक एंड व्हाइट दोनों करते हैं, वो दस पंद्रह हजार रुपए में आता है, वो ठीक है, वो एक अलग पार्ट है और वो इसका एक अलग वीडियो है। तो अभी हम बात कर रहे हैं लेजर मशीन की। लेजर मशीन में ये चीजें हैं। अभी जो ब्रांड चलते हैं हमारे यहाँ उसमें हम देखें तो मोस्टली, आ, कैनन होता है। कैनन क्यों होता है? क्योंकि कैनन सबसे पहले मार्केट में रिकंडीशन मशीनें जो आती थी वो कैनन की ही आती थी। और आज से हम पंद्रह साल सत्रह साल पहले की बात करें तब लोगों की, अ, पावर कैपेसिटी, अ, परचेसिंग कैपेसिटी इतनी नहीं होती थी। वो लोग उस समय पचास हजार, साठ हजार, सत्तर हजार में जो मशीन लेते थे वो उनको आरसी में मशीनें मिल जाती थी। उसी समय में, उसी एवज में अगर हम देखें तो उस समय एक छोटी मशीन जो है दो लाख ढाई लाख रुपए में आती थी। तो बाजार में उस समय बहुत सारे हर जगह पे लगभग निन्यानवे परसेंट बाजार पे जो कब्जा था वो कैनन मशीन का था।
तो कैनन लोगों की जुबान पर है। आज भी अगर हम देखते हैं तो कोई भी व्यक्ति अगर Photocopy Machine की बात करता है तो वो कैनन ही सबसे पहले बोलता है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि एक समय इसने एक छत्र राज किया। अभी ब्रांड न्यू मशीनें भी जो हैं बहुत सारी ऐसी आ गई हैं जो लगभग आरसी मशीन की कीमत में मिल जाती हैं। अभी हम बात कर रहे हैं ब्रांड की, तो कैनन एक हो गया, एक जेरोक्स हो गया, एक तोशिबा हो गया, एक शार्प हो गया, क्योसेरा है हो गया जो मैं आपको बता चुका हूं, ऐसे करके एक एचपी हो गया, ऐसे कुछ और ब्रांड हैं वो सारे बाजार में हैं जो कहीं ना कहीं अपना एक हिस्सेदारी रखते हैं। अगर हम बहुत ज़्यादा बात करें तो बाजार में जो चलने वाले जो ब्रांड हैं वो कैनन है, क्योसेरा है, शार्प है, कोनिका है और जेरोक्स भी कहीं कहीं दिख जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अभी बाजार में मिलती हैं, आपको देखने को मिल जाएगी। अब इसके अंदर हम बात करते हैं कि अपने को कॉस्टिंग किसके अंदर कम आती है या किसके अंदर हमको ज़्यादा कॉस्टिंग बैठती है या क्या कीमत है। तो मशीन जब भी हम लेते हैं तो सबसे पहले हम चूज़ करते हैं ब्रांड को, ब्रांड के बाद में हम चूज़ करते हैं <clears throat> उसकी कॉस्टिंग को, तब जाकर के एक अच्छी हम मशीन ले पाते हैं। तो मशीनों में आप ये देखिए कि ये मैंने इतने ब्रांड बताए हैं जो बाज़ार में अवेलेबल हैं। इसके अंदर स्टार्टिंग होती है, अगर क्योसेरा की बात करें तो सबसे कम कॉस्टिंग, सबसे कम कीमत क्योसेरा कंपनी की जो मशीनें होती हैं उसी की होती हैं, जिसके अंदर आपको ए थ्री साइज में लगभग चालीस हज़ार रुपये से मशीनें मिलना स्टार्ट हो जाती हैं। अगर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो शार्प की टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है अभी की तारीख में सिनेरियो में, क्योंकि उसमें वन जीबी की रैम दे रहे हैं उनकी बेसिक मशीन के अंदर, जो लगभग <clears throat> विद ए आर डी एफ के साथ में आपको लगभग पचहत्तर हजार रुपए के आसपास की मशीन मिल जाती है। यही बात हम करते हैं कैनन की, तो कैनन का जो ब्रांड है उसके अंदर इस कॉन्फ़िगरेशन की मशीन में हम जाते हैं तो वो लगभग पिचासी हजार के आसपास की मशीनें होती हैं। और <clears throat> फिर हम तोशिबा की बात करते हैं तो तोशिबा बड़ी एग्रेसिव मूड में है अभी काम करने में, तो उसकी प्राइस भी लगभग जो है पचपन हजार रुपये, साठ हजार रुपये, सत्तर हजार रुपये के आसपास आती है। इसमें भी अलग-अलग ब्रांड है। <clears throat> तो ये सारी मशीनें जो बाजार में अभी अवेलेबल है, जेरोक्स है, जेरोक्स का भी अपना एक पार्ट है, पर जेरोक्स <clears throat> जो है मशीन बेसिकली ज़्यादातर वो गवर्नमेंट में चलती है, वो गवर्नमेंट के लिए बनी हुई है। तो जॉब वर्क में जब भी आप मशीन कोई खरीदें तो आपको ये देखना है कि कौन से ब्रांड में जाना है, कौन से ब्रांड के अंदर हमको कॉपी को सस्ती पड़ेगी। अभी हम ये देखते हैं कि बहुत से लोग जो है मशीन लेते हैं और उसके अंदर जो है अपना कंपेटेबल टोनर भी चला लेते हैं। कई लोग जो हैं अपना ओरिजिनल कार्ट्रिज यूज़ करते हैं, बहुत अच्छी बात है, ओरिजिनल कार्ट्रिज भी यूज़ करना चाहिए, कॉम्पिटेबल भी यूज़ करना चाहिए। डिपेंड करता है कि आप किस लोकेशन पर हैं। आपको लगता है कि यहाँ पे सर्विस बहुत अच्छी मिल जाएगी तो आप जो मर्जी हो आप यूज़ कर सकते हैं।
आपको लगता है कि आप इंटीरियर में हैं तो कोशिश कीजिए कि ओरिजिनल कॉटरेज में ही जाएं। अगर आप के पास में सर्विस है या वो सर्विस प्रोवाइडर जो आपको मशीन दिया है आपको, अगर वो आपके साथ में आपको ट्रस्ट है तो वो जो कहता है आप वैसा कीजिए। ये मशीनें, ये जानकारी है मशीनों के बारे में। अब इसके अलावा हम और बात करें तो मशीन के अंदर जो कंप्लीट मशीन होती है वो बेसिक मशीन से स्टार्ट होती है। किसी भी कंपनी की बेसिक मशीन जो होती है उसके अंदर कॉपी, प्रिंट, स्कैन और डुप्लेक्स ये सभी मशीनों में रहता है। अब इसमें आपको एक ट्रे और लेनी है, अगर आपको लगता है कि पेपर की कैपेसिटी मुझे बढ़ानी है, एक ट्रे और लेनी है, तो आप उसमें एक्स्ट्रा ट्रे एक लगा सकते हैं, उसकी एक कीमत होती है, एडिशनल ऑप्शनल रहता है वो। ऐसे ही ए आर डी एफ होता है, तो A R D F, A D F, S P D F ये क्या होता है उसका मैंने एक अलग से वीडियो बनाया वो आप देख सकते हैं। तो वो उसमें आप एड ऑन करा सकते हैं जब आपको अगर उसकी रिक्वायरमेंट हो तो। तो ऐसे करके फिर नीचे ट्रॉली लग जाती है तो वो बड़ी मशीन हो जाती है। अगर आपके पास में काम लिमिटेड है तो आप जो है छोटी मशीन से अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं और आप ऐसी मशीन लीजिए जिसके अंदर के ये सारी चीजें एड ऑन हो जाए। तो जैसे जैसे आपका काम बढ़ेगा वैसे वैसे आप उसमें जो है ऑप्शनल जो चीजें हैं वो एड ऑन करा करके आप भी मशीन को अपग्रेड कर सकते हैं। तो बाजार में लगभग ब्रांड जितने चल रहे हैं उसमें से कुछ एक ब्रांड को छोड़ दिया जाए तो बाकी की जो भी है मशीनें वो अपग्रेड हो जाती हैं, आप एड ऑन कर सकते हैं उसके साथ में। तो ये इस तरह की जो है आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से मशीन ले सकते हैं। ये एक बहुत अच्छी जानकारी है जो एक बेसिक है मशीन के बारे में। मशीन क्या है, मशीन दो टाइप की होती है, तीन टाइप की होती है। अभी आपको जाना है कलर मशीन में तो वैसे ही जो इनके बारे में बताया आप कलर मशीन में जा सकते हैं। आप जो है ब्लैक एंड वाइट में जाना है तो आप ब्लैक एंड वाइट में जा सकते हैं। मेन महत्वपूर्ण होता है कॉस्टिंग का। तो अब आप वो जो है आप जिससे ले रहे हैं डीलर से बात कर सकते हैं कि भाई क्या कॉस्टिंग आएगी, क्या रुपए में, क्या दाम में, बाजार में चार चीज़ सर्च कीजिए, उसके बाद आप ले सकते हैं। तो ये कि ये छोटी सी जानकारी थी तो मैंने आपको दी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कर दीजिएगा। बाकी नमस्कार।